सर आपको अलग-अलग नामों से लोग कह देते हैं, कॉमेडियन बोल देते हैं, कह देते हैं पपेट आर्टिस्ट कह देते हैं, क्योंकि आप जो करते हैं उसका नाम शायद मैं भी ना लूँ, प्रोनाउंसिएशन नहीं आ पाती है मुझे। थोड़ा-सा मुझे बताइए क्या कहते हैं इस आर्ट को?
इस आर्ट को कहते हैं।
तो मेरे से पूछा है उन्होंने।
तो मैं नहीं बोल सकता क्या?
<laughs> बिल्कुल बोल सकते हैं।
हाँ, बता दे क्या कहते हैं।
जी, जी।
इस आर्ट को कहते हैं तो ये बता दे।
शायद शायद रोमियो को भी नहीं बोलने आ रहा।
बताना बताना।
आता है आता है।
आ, इसे कहते हैं ventriloquist.
हाँ हाँ इसे कहते हैं वन टू टू टेस्ट।
हैं? क्या?
वही तो कहा मैंने।
अरे ventriloquist.
One two two test.
Vent ventri loquist ventriloquist.
One one tree locust one two two test.
छोड़ दे यार, तेरे से नहीं होगा। देखिए, सच बोलूँ तो जब आप किसी चीज़ की चाह रखते हो ना तो बहुत ज़्यादा आपको उसके पीछे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मेरा ऐसा मानना है।
जी। हाँ, हाँ।
क्योंकि आपकी मेहनत तभी हो जाती है जब आप उसकी चाह रखते हो, तो आपके माइंड में वो चल रहा होता है कि मुझे ये करना है, फिर आप सोते जागते ना वही सोचते हो।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो जैसे हम लोग जब घर पे भी रहते हैं ना तो हम लोग आपस में ही बातें करते हैं।
हुँ।
हम तो नहीं करना चाहता इससे बात, लेकिन क्या करना, और कोई ऑप्शन नहीं होता है ना तो करना पड़ता है।
चुप रहे यार। <laughs> तो <clears throat> वो तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं करनी पड़ी।
हुँ।
अ, मुझे लगता है कि अ, मैंने शोज़ कर कर के ही मेरी प्रैक्टिस हो गई। तो फिर अ, लोगों ने पसंद करना ज़्यादा शुरू कर दिया और यही वजह है कि आज आप भी हमारे हम तक पहुँचे हैं।
ओके। बिहार के पूर्णिया के बेटे हैं आप और बिहार में जब बेटों को कुछ बनाने की बारी आती है तो लोग यही चाहते हैं कि बेटा इंजीनियर बन जाए, डॉक्टर बन जाए, सरकारी नौकरी हो जाए। कहाँ से आपने जो है वो रोमियो को अपना लिया? घर वाले ताने वाने नहीं देते थे कि रोमियो के प्रेम में आप कैसे पड़ गए?
अ, ये अच्छा सवाल किया है आपने।
जी।
<clears throat> जब कोई, सही कहा आपने, जब कोई अपने यहाँ से कुछ पढ़ाई लिखाई कर रहा होता है ना तो लोगों का बस एक ही नज़रिया होता है, डॉक्टर या इंजीनियर।
उससे ज़्यादा सरकारी नौकरी।
या <laughs> या सरकारी नौकरी।
हाँ। बड़े पियून बन जाओ लेकिन सरकारी नौकरी होनी चाहिए।
हाँ, सरकारी नौकरी होनी चाहिए।
हम्म।
हाँ, तो न, म, लोग तैयारी करते हैं डॉक्टर इंजीनियर की, और जब मैं इसको लेकर कर रहा था तो बाकी लोग मेरे रिश्तेदार कह रहे थे कि ठीक है राज कॉमेडी अच्छा करता है बट ये सब में फ्यूचर थोड़ी है, ये सबसे क्या होगा आगे, क्या होगा ये वो।
हाँ। हम्म।
लेकिन आज इस बात की खुशी है कि वो लोग खुद प्राउडली बताते हैं लोगों को कि राज तो हमारे घर का लड़का है, ऐसा करके।
बिल्कुल।
तो थोड़ा टफ तो हुआ इस चीज़ को अपना कर आगे बढ़ना।
हम्म। हाँ।
<clears throat> शुरू में घर की घर से परमिशन नहीं मिलना वगैरह वगैरह, बट सोशल मीडिया ने, अ, मैं मुंबई रहता हूँ और वहाँ पे बहुत स्ट्रगल है, बहुत दिक्कत है, बट सोशल मीडिया बहुत अच्छा माध्यम है जहाँ से आप अपने टैलेंट को लोगों तक पहुँचा सकते हैं और फिर आप खुद ही लोग आपको उस लेवल पर पहुँचाते हैं जहाँ आप जाना चाहते हो।
जी।
तो मैं सोशल मीडिया का धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने मेरे घर वालों का नज़रिया बदल दिया।
जो भी कॉमेडी करते हैं, हमने ये कहते हुए नहीं सुना है कि जब कोई बहुत तकलीफ़ में होता है, दुख में होता है, जिसने अपने पुराने लाइफ में बहुत ज़्यादा मतलब कुछ सहा होता है, तभी वो कॉमेडी कर सकता है, तभी वो लोगों को हंसा सकता है। क्या ये बात सही है या गलत है?
कोई लड़की याद आ रही है तेरे को?
अरे <laughs> अ, मेरा ऐसा मानना है कि
इनके सारे पोल खोल देंगे आपके, कोई लड़की याद आ रही है आपको? हाँ।
ये बहुत बदमाश है। तो मेरा ऐसा मानना है कि हर केस में ऐसा नहीं होता है।
हम्म।
हुँ, अगर अ, मेरे केस में तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, मैं बहुत बिंदास हूँ, मुझे कोई ऐसी दिक्कत नहीं है।
हाँ।
बस शक्ल थोड़ी गड़बड़ है।
है <laughs> बदमाश। तो अ, मुझे लगता है कि हँसाने के लिए बस आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए और वो अपनी आपकी बातें हैं वो सटीक होनी चाहिए जो लोगों के दिल तक पहुँचे, ऑब्जर्वेशन आपका अच्छा होना चाहिए। तो म- मैं इस बात के लिए डिसएग्री करता हूँ कि उसमें कोई अंदर से कोई दुखी हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है।
हाँ, हाँ, हाँ। ऐसा नहीं कि प्रताड़ित हो पहले फिर जाके वो लोगों को हंसाए।
नहीं। हाँ।
इसके साथ ही मुझे ऑब्जर्वेशन के बारे में बात किया, एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है कि जब आप मैं आपसे बात कर रही हूँ, आप बड़े सिंसियर होके, बड़े सीरियस होके आप अपनी बातों को कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है इनके दिमाग में एक दूसरा भी Raj Soni बैठा हुआ है जो कि बहुत फ्लर्टी है और जो अपने मुंह से नहीं बोल सकते हैं वो बुलवाते हैं रोमियो के मुंह से।
अरे
क्या मैं सही बोल रही हूँ रोमियो?
आपके सवाल ने मेरे पूरे इसमें रुएं ख- खड़े कर दिए आपने बिल्कुल। अ, मैं ऑब्जर्वेशन की बात कर रहा था, आपका ऑब्जर्वेशन बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि एट अ टाइम मैं आपकी बातों को भी सुन रहा होता हूँ और मेरे अंदर सच में एक अलग इंसान चल रहा होता है जिसको अगले सवाल का जवाब देना होता है।
हाँ, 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 thank you. जी।
फिर चाहे वो फनी हो या सीरियस।
अरे यार तो हाँ।
और अगर रिपोर्टर लड़की हो तो जवाब ऐसे ही अच्छे अच्छे आ जाते हैं।
हाँ।
अरे वाह, रिपोर्टर लड़की हो तो जवाब अच्छे अच्छे आ जाते हैं।
और ऊपर से खूबसूरत हो तो और ही आ जाते हैं।
वैसे रोमियो की जो आप वेशभूषा देख ले और जो पहचान, मैं कहूंगी कि राज जी की पहचान रोमियो से मतलब बन चुकी है, है ना?
हाँ बिल्कुल।
मैं तो ये नहीं कहूंगी कि लोग इनको आपके नाम से जानते हैं, है ना?
नहीं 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 बिल्कुल।
ऑनर मैं हूँ।
हाँ, <laughs> अभी मैं आपको बताऊं कि अ, रोमियो अगर मेरे साथ नहीं होता है तो मुश्किल से मुझे अ, अगर मैं कहीं भीड़ में भी हूँ तो बहुत कम लोग होते हैं जो मुझे पहचान पाते हैं और इस बात का मुझे थोड़ा फ़ायदा मिलता है, मैं कहीं भी घूमता हूँ, मज़- मज़े करता हूँ ऐसा।
हाँ। हाँ। बिल्कुल, हाँ।
लेकिन अगर अ, रोमियो मेरे साथ है फिर तो भाई लोग दूर से ही कहते हैं अरे ये तो वो Raj Soni है ऐसा करके। तो इससे मेरी सच में इससे पहचान है और मैं साइड आर्टिस्ट हूँ, लीड आर्टिस्ट तो ये है।
अरे वाह।
ये आज से और इज्जत देने का समझे?
हाँ।
अच्छा, मैंने देखा है रोमियो लड़कियों पे काफी ज्यादा फोकस्ड रहते हैं, है ना? बात वैलेंटाइंस डे की हो या फिर कोई लड़की आसपास में हो, बड़ा ध्यान रहता है।
ना।
चेहरा देखिएगा, चेहरा का एक्सप्रेशन देखिएगा कि कैसे कैसे <laughs> जो है बहुत ही ज्यादा फोकस्ड रहते हैं। तो कुछ सोचा है, महिला मित्र वगैरह हैं इनकी?
आ, अ, देखिए क्या होता है ना कि अ, आज के ज़माने में अगर ग्लैमर ना हो चीज़ों में तो फिर उसमें मज़ा नहीं आता है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
आ,
इसको कौन सुनेगा ही सोचो।
हाँ, सही बात है।
अरे यार,
तो जो लड़कियाँ हैं वो खुद मुझे प्यार करती हैं, मुझे मानती हैं, मुझे बहुत सारा मैसेज करती हैं, तो मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ।
अच्छा।
सही सही बात है। और मैंने सुना है कि तमाम बड़े बड़े आर्टिस्ट, बड़ी बड़ी जो एक्ट्रेसेस हैं, उन्होंने इनके चेहरे पे इतना ज़्यादा किस किया है, इतना ज़्यादा इनके चेहरे को छुआ है कि इनका जो चेहरा सफ़ेद था, आप देख लीजिए थोड़ा सा जो है वो मड हो चुका है।
यस यस हाँ, तो मैं ना हमेशा अपने दर्शकों से या जो भी लोग मुझसे मिलने आते हैं आफ्टर शो कई सारे लोग आते हैं फोटोग्राफी के लिए, तो मैं उनसे हमेशा रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ आप इसका चेहरा ना छुएँ।
जलता ही है।
अच्छा <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। अ, सब लोग अ, इसे अ, जब इसको किस विस करते हैं तो गंदा कर देते हैं।
तो, तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है।
चुप चुप रहे यार, ऐसे बोलेगा तो और करेगा।
जब जब रोमियो को प्रॉब्लम नहीं है फिर आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है?
मुझे इसको रखना पड़ता है तो ये गंदा हो जाएगा तो फिर मज़ा नहीं आएगा। हाँ, तो <clears throat> मैं ये बोलता हूँ कि अ, जो भी अ, ख़ास करके जो लड़कियाँ होती हैं वो इन इनकी इसकी बातों अच्छा ये अगर किसी लड़की के बारे में कुछ ऐसा भी बोल देना जिससे उनकी थोड़ी बेइज्जती भी हो रही, वो उनको पॉजिटिव वे में लेती। ये ये हाँ, ये अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है, हाँ।
अगर मैं किसी को किसी मंच पर हूँ और कोई बात मैं खुद बोल दूँ किसी आदमी को, तो वो थोड़ी देर के लिए बुरा मान जाएगा।
बुरा मान जाएगा।
लेकिन ये अगर बोल दे तो वो मज़े लेगा कि अरे मेरे बारे में कह रहा है, मेरी पत्नी के बारे में कह रहा है।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा।
मैं इस बात को अ, मानता हूँ, अ, बजरंगबली के रूप में मैं इनको देखता हूँ, प्यारे हैं और मैं अ, बहुत प्यार करता हूँ इनसे।
जी।
अ,
चलो मैं भी करता हूँ, ठीक है।
हाँ, सच में एक बार जो ये बन गया है ना, दोबारा ऐसा मतलब इसके रूप को अगर आप ये अगर सैड होगा
देखो अभी सेट होके दिखाता हूँ।
ओ माँ, ये टॉकेटिव चेहरा है काफ़ी ज़्यादा।
तो आपको ये सैड दिखेगा।
हाँ हाँ हाँ।
यस, अगर ये अ, मतलब अगर आपको ये खुश दिखेगा तो ये प्रॉपर आपको खुश दिखेगा।
या मैं हूँ हैप्पी हैप्पी यस
और अ, मतलब तो इसके पता नहीं ऐसा सच में इसे चमत्कार कहें या फिर लोगों का प्यार कहें या फिर अ, लोगों का नज़रिया कहें, अ, जिस रूप में जैसे मैं इसको ढालता हूँ या जो बोलवाना चाहता हूँ, जो बोलता हूँ, ये चेहरे पर भी इसके दिखता है।
यस
आपको आपको ये फील होती है एनर्जी जो इनकी तरफ से आती है, इनके चेहरे में कुछ अलग सी बात है, अलग सी चमक है।
यस, ये फील मैं भी करता हूँ कि अ, आपको उम, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया ना कि जैसे अ, हमें बात भी करते हैं ना तो हम दोनों एक दूसरे से बात करके तय करते हैं कि यहाँ पर क्या बोलेंगे। अ, तो ये मुझे बताता है कि अ, हाँ, ऐसा ऐसा करके ये मुझे बताता है, तो सच में मैं इसे फील करता हूँ।
ऐसा बोलना, ऐसा बोलना।
बिल्कुल बिल्कुल। अंजलि हो और शाहरुख खान की आवाज़ आप ना सुनाएं, बताइए।
हाँ, ये अंजलि हैं।
ओके जी।
Anjali.
हाँ, अब शाहरुख खान के अंदाज में। तेरी आंखों की नमकीन मस्तियाँ, तेरी हंसी की बेपरवाह गुस्ताखियाँ, तेरे जुल्फों की लहराती अंगड़ाइयाँ, नहीं भूलूंगा मैं जब तक है जान, जब तक है जान।
हाँ। अरे वाह,
अरे वाह वाह वाह!
देखा कैसा लगा?
हाँ।
आप लाखों लोगों के दिल पे राज करते हैं।
मेरे साथ अब उल्टा होने लगा, पहले ऐसा होता था, अब बोलते सर वो वाला सुनाओ ना, वो जो सुना हुआ है <laughs> जो उन्होंने यूट्यूब पे देखा है, जो उन्होंने वीडियोस वगैरह में देखा, तो वो सुनना चाहते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। जो सुना हुआ है पहले। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा।
खैर मैं भी अपडेट करता रहता हूँ अपने यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे, तो मुझे भी हर दिन टास्क मेरे लिए रहता है कि कुछ ना कुछ नया करने के लिए, तो मैं कोशिश मेरी रहती है, बाकी जहाँ लोगों का जैसा डिमांड होता है वैसी चीज़ें हम उनके बीच रखते हैं।
हाँ।
मैं कहता हूँ कि सिर्फ थोड़ी देर के लिए आप किसी से इंस्पायर्ड होकर अपने दूसरे काम को छोड़कर इसमें आ रहे हो।
सही बात है, सही बात है।
हाँ, और अब अगर आप इस फील्ड में आ रहे हो, यूट्यूब, फेसबुक अभी बहुत अलग, बहुत आगे बढ़ चुका है। हर दूसरा आदमी, आप एक आदमी को लिंक भेजो ना, वो आपको दो लिंक भेजेगा, मेरे दो चैनल है।
बिल्कुल, बिल्कुल। सही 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 बात है, सही बात।
तो मैं उनसे बस इतना कहना चाहता हूँ कि आ, कुछ अलग करो, क्योंकि ये तो आपको कभी करोगे तो लोग कहेंगे कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं।
सही बात है, सही सही बात है।
तो जैसे, और मेरे से ज़्यादा तो आपके फील्ड में कंपटीशन है, जिनको बोलना भी नहीं आता वो भी रिपोर्टर बने घूम रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। सही बात।
हाँ।
और तो और हिंदी भी ठीक से नहीं बोल पाते हैं, केवल चिल्लाते रहते हैं।
हाँ। हाँ, आ, तो आ, मुझे लगता है कि मैं उनसे बस इतना कहना चाहता हूँ कि आ, इसमें बहुत मेहनत है, आपको थोड़ी देर के लिए फेम दिख रहा है, नाम दिख रहा है, उस Raj Soni के इस नयम और फेम के पीछे कितनी मेहनत है
और कितने साल हमने गुजारे हैं ये आपको सोचना पड़ेगा।
सही बात है। सही बात है।
जी, तो फिर आप डिसाइड करें कि आपको क्या करना है। मैं सोचा करता था कि मुझे सिल्वर प्ले बटन मिल जाए तो मज़ा आ जाए, फिर हाँ,
हाँ। देखो रोमियो वो सारा का सारा क्रेडिट ले रहे हैं खुद में।
मेरी वजह से गोल्डन ये करने आया तो लड़की के सामने मेरे बारे में ना बोलेगा।
अच्छा ओके, हाँ हाँ
हाँ, इसकी बात पर ध्यान मत देना Anjali, है ना।
हाँ हाँ
ओके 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 हाँ।
ये ऐसे ही मैं आपको बाद में बताऊंगा फ़ोन पे कि रियलिटी क्या है।
बिल्कुल बिल्कुल डन डन।
हाँ। तो उसके बाद लोगों का प्यार मिलता गया। हाँ, सबसे पहले मैं टिकटॉक पे था, जैसे ही वन मिलियन कंप्लीट हुए टिकटॉक बैन हो गया।
ओके।
हाँ, उसके बाद तो मैं थोड़ा होपलेस हो गया था। आ, बिल्कुल बिल्कुल।
एकदम जीरो पे आ गए है ना।
फिर
भोजपुरी भी बोले आवेला?
भोजपुरी तो ना आवेला लेकिन मैथिली आवेला।
हाँ, अरे बाप रे, तो भोजपुरी भी है। आ, भोजपुरी में तो तेरे को वो रवि किशन साहब का पता है।
हाँ हाँ हाँ
हाँ, वो कैसे बोलते?
डायलॉग हो जाए रोमियो एक बार।
हाँ हो जाए। हाँ।
हाँ, रवि किशन साहब अगर बोलते तो कैसे बोलते?
हाँ हाँ बिल्कुल।
ये बाबू, पटना की जितनी लड़कियां होंगे देख रही हैं, ए बाबू जिंदगी झंडवा फिर ही घमंडवा, <laughs> लेकिन लड़की लग के घमंड ना होगा, बहुत अच्छा लग रहा लगा रगा सब हमरा देखा तानी। Thank you so much Babu.
My God my God, वाकई में अंडररेटेड कभी रहे होंगे, लेकिन देखिए आज पूरी दुनिया से प्यार लुटाया जा रहा है।
अरे
मैं कहूँगी कि अभी चार पाँच मिलियन आपने पूरा किया है, मैं यही चाहूँगी कि दस मिलियन, बीस मिलियन, तीस मिलियन बहुत जल्दी हो जाए।
बहुत बड़े-बड़े कॉमेडियन को हम देखते हैं टीवी स्क्रीन पे, बहुत सपोर्ट करते हैं, बहुत उनको एक लेवल से पता नहीं हम कहाँ-कहाँ पहुँचा चुके हैं। लेकिन आइए बिहार के बेटे, बिहार के पूर्णिया के बेटे को सपोर्ट करते हैं, खूब आगे बढ़ाते हैं और ऐसे ही आप लोगों को हंसाते रहेंगे। वादा कर रहे हैं आपकी ऐसे ही हंसाते रहेंगे आप।
बिल्कुल, हमेशा ये वादा है।
और मैं हूं ना इसके साथ, आप टेंशन मत लो, मैं आपसे वादा करता हूँ।
अरे वाह!
हाँ दोस्तों, बस आप हमें ऐसे ही प्यार देते रहिए और हम आपको हंसी और दुलार देते रहेंगे। ये।
वाह वाह वाह। चलिए, अ, कैसा लगा ये इंटरव्यू, कैसा लगा आपको रोमियो? सोनी जी के बारे में बाद में पूछूंगी, लेकिन इस पूरे फ्रेम का हीरो जो था वो रोमियो था। कैसा लगा ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कहानी और एक नई जानकारी के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.